नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily one liners for exams 14 July 2022। आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहला, बाल वाटिकास इन उत्तराखंड। देखिए, उत्तराखंड देश का पहला स्टेट बना है जो बाल वाटिका स्कीम इनिशिएट किया है as part of the national education policy 2020। तो इसमें क्या होगा, प्री प्राइमरी क्लासेस में पुराना वेदास ये सब पढ़ाया जाएगा, ठीक है, वो भी संस्कृत में। तो उत्तराखंड के जितने प्री प्राइमरी क्लासेस है उसे अभी से बाल वाटिकास बोलेंगे। तो chief minister of Uttarakhand Pushkar Singh Dhami ने इनोग्रेट किया है Bal Vatika classes at directorate of secondary education Nanur Kheda, ठीक है। तो सीएम इसके साथ साथ में एक directorate of elementary education building भी इनोग्रेट किया है और एक S C E R T building का फाउंडेशन स्टोन भी लेन किया है। एस सी ई आर टी मतलब क्या है, state council of educational research and training. तो ये बाल वाटिकास के लिए नई सिलेबस एस सी ई आर टी ने प्रिपेयर किया है, ठीक है, state council of educational research and training. और अभी के हिसाब से उत्तराखंड में 5000 आंगनवाड़ी सेंटर्स में ये नई सिलेबस के हिसाब से पढ़ाया। तो जैसे मैंने बोला, ये जो बाल वाटिका स्कीम है ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 का एक प्लान है जिसका ऑब्जेक्टिव है हमारे देश में एजुकेशन सिस्टम में ट्रांसफॉर्मेशनल रिफॉर्म्स लेके आना। तो उसमें काफ़ी सारे फीचर्स है दोस्तों, वैसे हमने डिस्कस किया है सब। आप Harshit Dwivedi नाम के साथ नेशनल एजुकेशन पॉलिसी सर्च कीजिए, आपको वीडियोस मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपको ध्यान रखना है, ये जो टेन प्लस टू सिस्टम अभी चल रहा है ना, इसे five plus three plus three plus four करके चेंज किया जाएगा। अगला है ISSF world cup Changwon. International shooting sport federation का वर्ल्ड कप स्टेज चल रहा है दोस्तों चांगवन साउथ कोरिया में। इंडिया का अर्जुन बबूता को 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड मेडल मिला है। फाइनल में इन्होंने लुकास कोसिनियंस्की ऑफ यूएसए को हराया। वैसे लुकास कोसिनियंस्की टोक्यो 2020 में सिल्वर मेडलिस्ट है। अब दोस्तों इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन या फिर आईएसएसएफ के बारे में, ये Olympic shooting event such as rifle, pistol, shotgun ये सब का गवर्निंग बॉडी है दोस्तों। और इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन जो टूर्नामेंट्स कंडक्ट कराते हैं ना, इसे ओलंपिक क्वालिफिकेशंस भी मिल जाता है। वैसे रिसेंटली आईएसएसएफ के बारे में एक न्यूज आया था कि 2022 रशियन इन्वेशन ऑफ यूक्रेन के बाद आईएसएसएफ सारे रशियन एंड बेलारूसियन एथलेट्स को बैन किया कोई भी कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने से। और इसका हेडक्वार्टर है म्यूनिच जर्मनी में। अगला है vice of Sanmar group honoured by Japan. Consul general of Japan in Chennai Taga Masayuki recently vice chairman of Sanmar group Narayanan Kumar को Order of the Rising Sun gold and silver star confer किया in recognition of his contribution to the strengthening economic relations between Japan and India. तो vice chairman of Sanmar group Narayanan Kumar India और जापान के बीच में इकोनॉमिक रिलेशंस को स्ट्रेंथन करने के लिए काफी कॉन्ट्रीब्यूशंस दिए हैं, इसलिए इन्हें ये अवार्ड मिला है। Now consul general of Japan मैंने बोला दोस्तों, क्या होता है consul general of Japan in Chennai? आपने हाई कमीशन के बारे में सुना होगा, एम्बेसी के बारे में सुना होगा, ये सब टॉप डिप्लोमेटिक मिशन है एक कंट्री का दूसरे कंट्री में। अगर कॉमनवेल्थ कंट्री से उसे हम हाई कमीशन बोलते हैं, अगर नॉन कॉमनवेल्थ कंट्री से उसे हम एम्बेसी बोलते हैं। क्या होता है कॉमनवेल्थ कंट्रीज? एस्टवेल जो ब्रिटिश कॉलोनीज से जो कंट्रीज उन्हें कॉमनवेल्थ कंट्रीज बोलते हैं, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, हाई कमीशन में जो टॉप डिप्लोमेटिक ऑफिसर है उन्हें हम हाई कमिश्नर बोलते हैं, एम्बेसी में जो टॉप डिप्लोमेटिक ऑफिसर है उन्हें हम एम्बेसडर बोलते हैं। तो ये कौंसुल जनरल कौन है? देखिए, और एक डिप्लोमेटिक ऑफिसर बोल सकते हो कौंसुलेट। अब ये कौंसुलेट एक कंट्री में कितने भी हो सकते हैं, इसका मतलब क्या है? देखिए, ये जो हाई कमीशन एंड एम्बेसी है वो एक कंट्री का दूसरे कंट्री में केवल एक ही रहेगा, वो भी कैपिटल सिटी में। पर ये जो कौंसुलेट है ये कितने भी हो सकता है। बेसिकली क्या है दोस्तों, मान लीजिए बहुत सारे इंडियन पॉपुलेशन है रशिया में। अब रशिया बहुत बड़ा है, रशिया के अलग-अलग पार्ट्स में इंडियन डायस्पोरा हो सकते हैं। अब एक-एक रीजन में जहां पे इंडियन डायस्पोरा बहुत है, बहुत सारे इन्वेस्टर्स है, बिजनेसमैन है, ट्रेडर्स है, उनके वेलफेयर देखने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या करते हैं, एक कॉन्सुलेट सेटअप करेंगे और उस कॉन्सुलेट में एक कॉन्सुल जनरल को अपॉइंट करेंगे। अब ये जो कॉन्सुल जनरल होगा, ऐसा नहीं कोई आईएफएस ऑफिसर गवर्नमेंट इंडिया से भेजेंगे, उधर के जो इंडियन डायस्पोरा होगा ना, उनमें से एक सीनियर को सेलेक्ट करके आज कॉन्सुल जनरल अपॉइंट करेंगे। अब वो हमारे जो डिप्लोमेटिक मिशन से उनसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। अब इधर देखिए, consul general of Japan in Chennai लिखा है, इंडिया नहीं, चेन्नई में है कॉन्सुल जनरल ऑफ जापान। अब चेन्नई में जापानीज इन्वेस्टर्स होगा, जापानीज डायस्पोरा होगा, तो उनके वेलफेयर के लिए। अब ये कॉन्सुलेट में क्या-क्या काम होगा, जैसे कि मैंने आपको पहला एग्जाम्पल दिया, मान लीजिए इंडियन पॉपुलेशन रशिया में एक सिटी में है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उधर एक कॉन्सुलेट सेटअप किया है। अब उनका काम ये होगा दोस्तों, उधर के जो इंडियन डायस्पोरा का पासपोर्ट से रिलेटेड इश्यूज, वीजा से रिलेटेड इश्यूज, कोई परमिट से रिलेटेड इश्यूज, कोई लीगल इश्यूज, वो सब इनके थ्रू हो सकता है। अब दोस्तों वापस टॉपिक पर आते हैं। Mister Narayanan Kumar chairman of the Indo Japan chamber of commerce and industry भी है and former president of the confederation of Indian industry भी है। अगला एक छोटा सा न्यूज है दोस्तों, sea guardians 2 maritime exercise. Pakistan navy और चाइनीज नेवी के बीच में एक जॉइंट नेवल एक्सरसाइज चल रहा है, sea guardians 2 at a military port in Wuzhen, Shanghai. ये सेकंड फेज है, पहला फेज अरेबियन सी में हुआ था ऑफ कराची जनवरी 2020 में। 4 दिन का एक्सरसाइज है। बेसिकली चाइना और पाकिस्तान के बीच में जो बायलैटरल डिफेंस कोऑपरेशन है और कैपेबिलिटीज है उन्हें प्रमोट करने के लिए है।
अगला है India first indigenously made lithium ion cell. Lithium ion cell या लिथियम आयन बैटरी के बारे में आपने सुना ही होगा। आजकल जितने भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, ये सब में लिथियम आयन बैटरीज यूज होता है। वैसे इंडिया में लिथियम का प्रोडक्शन इतना है ही नहीं दोस्तों। इंडिया का जो लिथियम रिक्वायरमेंट है वो बाहर से पूरा करते हैं। हम साउथ अमेरिकन कंट्री से सबसे ज़्यादा लिथियम इंपोर्ट करते हैं, like Argentina, Bolivia, Chile etcetera. Even China भी one of the largest producer of lithium है, ध्यान दीजिएगा। वैसे रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक लिथियम रिफाइनिंग फैक्ट्री शुरू किया है, शायद गुजरात में, एक बार कंफर्म कीजिएगा, ठीक है। Now electric two wheeler maker Ola Electric recently unveil किया है India first indigenously developed lithium ion cell. Bengaluru based company है। उन्होंने बोला है ये जो लिथियम आयन सेल है इसका मास प्रोडक्शन वो शुरू करेंगे शॉर्टली, और इसका नाम दिया है N F C two one seven zero, N M C two one seven zero, ध्यान दीजिएगा। वैसे ओला इलेक्ट्रिक अपना पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च किया था लास्ट ईयर अगस्त में, और दुनिया का largest two wheeler manufacturing facility भी इंडिया में ये शुरू करने वाला है। Final news, India first carbon neutral airport. हमारे honourable prime minister Narendra Modi ji का विजन है लद्दाख को एक कार्बन न्यूट्रल रीजन बनाने का। तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का ले एयरपोर्ट जो है वो इंडिया का पहला कार्बन न्यूट्रल एयरपोर्ट बने। वैसे कार्बन न्यूट्रल मतलब क्या होता है दोस्तों? इसे हम नेट जीरो एमिशंस भी बोलते हैं। मतलब जितना कार्बन एमिट करोगे उतना अब्जॉर्ब भी करना है, बेसिकली एक बैलेंस मेंटेन करना है। तो ले एयरपोर्ट का नया टर्मिनल बिल्डिंग में हीटिंग एंड कूलिंग पर्पसेस के लिए geothermal system in hybridisation with solar PV plant use करेंगे। हाइब्रिडाइजेशन मतलब देखिए जियोथर्मल सिस्टम भी होगा, सोलर पीवी प्लांट भी होगा, दोनों यूज करेंगे। अब दोनों जो है रिन्यूएबल एनर्जी है। क्या होता है geothermal energy? It is the heat derived from the earth surface which can be harnessed to generate clean renewable energy. देखिए अर्थ की सरफेस से जो हीट निकलता है बाहर, उससे जब हम एनर्जी डिराइव करेंगे उसे हम जियोथर्मल एनर्जी बोलते हैं। And it is estimated that 900 ton of carbon emissions per year will be reduced. ठीक है, साल में 900 tons of carbon emissions reduce कर सकता है। वैसे इंडिया का टारगेट है 2070 तक नेट जीरो एमिशंस अचीव करने का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी लास्ट ईयर जब सी ओ पी 26 हुआ था ग्लासगो स्कॉटलैंड में, तब ये कमिट करके आए थे कि 2070 तक हम नेट जीरो एमिशंस अचीव करेंगे। ये काम आसान नहीं है, इसके लिए हमें आजकल जितने फॉसिल फ्यूल सोर्सेस हम यूज कर रहे हैं उसे धीरे-धीरे अबैंडन करना पड़ेगा और रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस को यूज करना पड़ेगा। वैसे रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी जनरेशन में इंडिया अभी तक बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। आज के डेली न्यूज में एक न्यूज इंक्लूड किया है इसके रिगार्डिंग। तो दोस्तों that's the end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.